साच्च्रियकाल विद्यार्थियों, मैं गगंदीपकॉर, साइंस मिस्ट्रिस, सरकारी सीनियर स्केनरी स्मार्ट स्कूल सैंसरा जिला अम्रिसर विद्यार्थियों, आजसी, क्लास, अठ्मी दे, चैप्टर नमबर एक, फसल उत्पादन अते परबंदन, क्रॉप प्रोडक्शन और मैनेजमेंट दे उपर गालबात करांगे विद्यार्थियों, फसल उत्पादन दी लोड क्यों है? की तुसी इस बारे कदी सोचिया है? की सानू फसल उत्पादन करंदी लोड क्यों पैंदी है? जिमें की क्या जानदा है? पजी फिर दिये रोटी दे मगर दुनिया, सुबा दुपहर शाम नो खाए रोटी बिल्कुल सही विद्यार्थियों, सो सानू पोजन दे लई फसल उत्पादन दी लोड पैंदी है? क्योंकि पोजन साड़े जीवन दा आधार है? As it is said, food is a fuel for the body So, पोजन साड़े शरीर दे लई बहुत जरूरी है जिनिया भी साड़ियां शरीरिक क्रियामा हन उना दे लई सानू उर्जा चाहिदी है? जो सानू पोजन तो प्रापत हुन दी है? ते एसे तरीके दे नाल पोजन जड़ाया वो सानू फसलांतों मिलदा है So, food is required for energy Food जड़ाया वोदे तो सानू energy मिल दिये ते विद्यार्थियों उसे उर्जा एनर्जी दे नाल असी आपने जीवन दियां सारियां किरियामा कर दे हां जी में के तुसी जान दे हो के हरे पोदे जड़ेने उँ अपना पोजन आप संशलिष्ट कर दे हां परन्तु मनुक ते जन्तु ये अपना पोजन आप नहीं बना सकदे ता फिर जन्तु आपना पोजन प्रापत कितो हुन्दा है विद्यार्थियों पोद्यां तो जी असी पुरातन खेती बाड़ी दे गल करिये ता पुरातन खेती बाड़ी दे विच पुरातन उजार दी वर्तों हुन्दी सी सो ओ पोजन दे लई रैंब सेरे दे पाल वेच इदर उद्धर मनुख जड़ा उकुमधा रन्दा सी पोधियां दे फल, तणी, पत्ते ते जड़ा ही खांदा सी ते जन्तुवां दा शिकार करके उसने होली होली खाना शुरू कीता सो विद्यार्थियों मनुख जड़ा पुरातन समय दे वेच उसती खेती बाड़ी दे तरीके वी पुराने सन सो होली होली करके उसने पोजन दे लई कणक, चावल अते होर फसलानों उगाना शुरू करदता इसे तरीके दे नाल खेती बाड़ी दा जन्म होया सो आज तुसी देख देओ के साड़े सामने आदुनिक खेती बाड़ी है जिस्ते वेच असी मौडरन टेकनोलोजी, मौडरन संद जड़े है, आदुनिक संदा दी वर्तों कर दे हाँ सो तुसी देख सकते हो विद्यार्थियों कि आज कल साड़े खेतां दे वेच जड़ी खेती बाड़ी है उदे लई आसी मशीन सी वर्तों कार रहे हाँ सो ए चेंज जड़ा साड़ी पुरातन खेती बाड़ी ते होन दी खेती बाड़ी दे विच आया होली होली जिवेओं जियों साइंस ने तरक्की किती तियों ते हो साड़ी खेती बाड़ी करन दे तरीके वी बदल दे गए पोजन दा लगातार उतपादन करन दे लई सानू खेती बाड़ी दी लोड पैंदी है तो इस दा उचित परबंदन ते सही वांड पर नाली होवे इस दे लई असी फसल उतपादन अते परबंदन जेड़ा इधी सानो लोड है तो ए पार्ट असी कर रहे हाँ सो खेती बाड़ी नो अगर असी डिफाइन करना चाहिए अगरिकल्चर हुंदा किये पौदियां दी कुछ किसमा नो एक थाते उगाणनो असी खेती बाड़ी कहन दे हाँ तो जदो एक थाथे ऊपर कुछ किसमा पौदियां दी उगाईया जान दीया विद्यार्थियो उसनाओ असी आग्रिकल्चर कैनदे हाँ फसल अते क्रॉप हुन विद्यार्थियो तुसी ए दसो के फसल जड़िये ओ की हुं दिये पौदियां दी इको पर जाती नू इको थाते जदो असी वड़े पदरते उगांदे हा उसनो फसल किहा जान्दा है उदारन दे तौरते जिमे कनक दी फसल सो ए जड़ियां फसला ने इना नू असी अपने खेता दे विच उगांदे हा फसला अलागला किसमा दिया ने जम अनाज, दाला, सब्जियां, फल, आद So असी विद्यार्थियो इना फसला दा वर्गी करन कार सकते हा साथे कोल दो मुख वर्गी करन दे वेच असी फसला नू वांड सकते हा पहला है खरीफदियां फसला ते दूजा है रबीदियां फसला खरीफदियां फसला असी जून तो सप्तमबर महीने यानि के वर्खा रुतविच उगौन दे हा जिमे के चावल, मक्की, सोयाबिन ते रबीदिया फसला असी अक्तूबर तो मार्च दे महीने यानि के सर्द सरों अलसी आद वर्ग करनंगा खरीव। दे रभी दियां फसलां गिरदेते धीत तो गचीय फसल है। इसलाएथे रभी दी फसलां दे विच सड़े कूल विद्यार थियों। सरो, कणक, अलसी, मटर, छोले आग ओंदे हान। उपरोक्त फसलातों इलावा असी कई खेतरां दे विच गर्मी रुत विच दाला अते सबजियां भी उगाँदे हां। सो विद्यार्थियों, इस तो बाद सी गाल करांगे के खेती बाड़ी पदतियां की हुंदिया हान। वट आर अग्रिकुल्च्रल प्राक्टिसेज वक वक फसलानू ओ गौन दे लई जदो की सानानू समे समेते कई किर्यावा करनियां पैंदिया हान। विद्यार्थियों, इनकिर्यावानू ही असी खेती पदतियां आख दे हां। सो जिमे के बीज बीजना, खाद पौना, सिंचाई करना, गोड़ी करना, वाड़ी करना या फिर पक्की होई फसल दा पंडारन करना। सो विद्यार्थियों, नेक्स्ट असी ए स्टेप बर स्टेप देखांगे कि ए सारे प्रोसेस की हान। सब तो पहला साधे कोल, जदो किसान ने कोई भी फसल उगाणी हों दिया है, ता पहला स्टेप बहुत इंपोर्टेंट है, ओ है खेत जा पूमी दी त्यारी। सो मिट्टी नो पुटना, उल्टाउना ते पोला करना इसनो असी मिट्टी दी या पूमी दी त्यारी कहन दे हां। उसने लई विद्यार्थियों अलागलाग सांधिवी वर्ते जान देने जिमें के हल, करंडी, कराहा, सुहागा, ठीक है जी? इना दे नाल उसी मिट्टी नो पोला कर दिन दे हां, ताके जड़े साड़े पौधे ने उना दी जड़ा मिट्टी दे अंदर तक तस जान ते ओ जड़ियां जड़ा ने ओ रामनाल साल आई सक दियाने जिदे करके साड़ी फसला जड़ियाने ओ चंगी तरा ओधे उपर ग्रो कार सकन गिया सो सब तो पहला स्टेप की है प्रप्रेशन ओफ स्वाइल यानि के पूमीदी त्यारी सो तुसी देख सकते हो विद्यार्थियो असी हाल दिवर्तो कर देया हाल तुसी जरूर देख्या होना खेता देवेच के मिट्टी नो उल्टान पल्टान दे लई या पोली करन दे लई असी प्लोईंग कर देया इसनो इंग्लिश देवेच क्या जानदा है प्लो और प्लोई तिए प्लो जडाए या हाल जडाए ये ते वैज तुसी देख साकते हों विद्यारतियों कि इसाड़े कोल ए लक्रदा जडाए पिछला ये धा डंडा बनिया होंदा है ते हाल दे वैज असी एक सिरा लोई दा है जो तिखा ते मजबूत होंदा है इसनों असी फाला या पलोशिर केंदे हां इसदा मुख हिसा लंबी लकड़ दा बनिया हुंदा है जिसनों असी पंजाली या पलोशाफ्ट केंदे हां विद्यार्तियों ये जड़ा हाल जानवरां दे उपर जिस तरह बलदां दे उपर रखके असी एक वी कोई वी आदमी असानी दे नाल चला सकदा है जो ए जड़े हाल ने इना नो पशुआ दे द्वारा जड़ाया ओ खिच्या जानदा है नेक्स्ट असी करंडी दी वर्तों भी कर दे हाँ यानी की हो ये नदीन हटोन अते मिटी नो पोला करन लई वर्तों कर दे हाँ एवी विदियार्थियों एक लंबी लकड़ दा बनिया हुनदा है जा लोए दी छाड़ हुनदी है ते एक तरह दा ब्लेड दा सड़ा काम करदा है ए भी पशुआ द्वारा खिच्या जानदा है इसनो नेक्स साड़े कुल आनदा है कराहा जाक्रा कल्टिवेटर सो विद्यार्थियो ट्रेक्टर नल चलन वाले कल्टिवेटर दी सहाइता दे नल हालवाया जानदा है इस दे नल साड़ा समा जड़ा या ओखर्च हुनदा ते उर्जा दावी साड़ा बच्चा हुनदा है नेक्स साड़े कुल आनदा है सुहागा या लेवलर मिट्टी नू पदरा करंदे लई लेवलर या सुहागा वर्तिया जानदा है विद्यार्थियो पहला स्टेप सीगा साड़े कौल मिट्टी दी त्यारी जदो साड़े पुमी तियार हो गई उस तो बाद असी सेकंड स्टेप दे उपर चलना है जिसनों असी बिंजाई या सोइंग कहन दे हाँ ये वी साड़े फसल उतपादन दा परमुक हिस्सा है क्योंकि बीजन तो पहला सा नूवदिया किसम दे बीजन दी चोन करनी पन दी है के बीज जड़े है वो साफ होन सेत मंध होन होने असी किस्तरा जज करांगे कि कोई बीज जड़े है वो सेत मंध ने के खराब ने विद्यार्थियों असी पाणी दे विच ओ बीज पाके रख सक्दे हां रात पर तुसी उनानों पेयार आयम दियो जेडे खराब बीज होनगे अंदरों खोकली होन कारण ओ हलकी हो जान दे हां ते ओ पाणी दे उपर तेरन लग जान दे हां इस तरीके दे नाल असी वदिया ते सेत मंद बीजानों खराब बीजानालों वक्ख कर सक्दे हां तो जेडे बीज वदिया होनगे उनानों असी बीज देना है तो इस तरीके दे नाल तुसी पहचान कर सक्दे हो सो बिजाई दे लई वे कुछ सांद वरते जान दे हान जो ट्रडीशनल साड़े टूल्स सीगे उसी कीप अकारदा बीज पोर ड्रिल जिन्नों तुसी कहन दे हो इस दे नाल तुसी जड़ा है गाया बीज जड़े है वो ड्रिल अंदर पाउन दे हो सो ए साड़े कुल जड़ा टूल है इस कॉल्ड बीज पोर या ड्रिल सेकेंड साड़े कुल बीज ड्रिल आंदी है जो आजकल साड़े कुल वरती जान दी है इस दे लई ट्रेक्टर दी मदद दे नाल चलन वाली बीज ड्रिल वरती जान दी है ये बीज ड्रिल मिटी दे विच डुंगाई दे विच जाके सही दूरी ते एक सार बीज जानू फिला दिन दी है जिस दे नाल बीज दे उपर मिटी आ जान दी है ते पंची भी इस दा नुकसान नहीं कार सकते सो विद्यार्थियों आसी देख्या कि आसी सिंपल ड्रिल दे नाल या फिर हुन चेड़ी साधे कोल एडवांस ड्रिल आ गई है उस दे नाल आसी बीजा नू मिटी दे अंदर तक पहुचा सकते हैं सो ए तुसी देख सकते हो बीज ड्रिल फिर इस तो इलावा हत्था नाल बीजाई वी कीती जान दी है क्योंकि कोच जड़े बीज ने वो नर्सरी वीच उगाई जान दे है ते जदो पनीरी त्यार हो जान दी है उननानो उथो पुटके हत्था नाल खेता वीच बीज दितत जान दा है सो विद्यार्थियों इस अड़ा स्टेप सी बिजाई थर्ड सर्डिकुल स्टेप ओन दा है खार दा पॉना मैनियोरीं सो असी पोदियां दे वादे दे लेई मिटी ते मिटी दी उपजाव शक्ती नुब दान दे लेई मैनियोर और फर्टिलाइजर्स इस अड़ा सी देख्या होना कि खेता दे विच कुछ रसाइन चिड़के जान देने ठीक है जी उनना असी खाद केंदे हां इक कोशन तरड़ा बहुत इंपोर्टेंट है इस तानों हर जगा पुछे जानगे कि तुसी रसाइनिक खाद ते रूडी खाद देविच अंतर स्पष्ट करना है रसाइनिक खाद अकार्बनिक पदारत हुन दे हन अकार्बनिक यानिक इन और्गैनिक सॉल्ट अते रूडी खाद ओ खाद हुन दी है जो कुदर्ती हुन दी है तो जो असी पौदियां अते जन्तुआं दे विर्थपदार्थां दे अपकटनतों त्यार कर दी हां तो ये नैच्रल सबस्टांस हुन दा है रसाइनी खाद हुत पादन फैक्ट्रियां दे विच कीता जन्द है फैक्ट्रियां विच ही त्यार हुन दी हां क्योंकि केमिकल्स हुन दे ने रोडी खाद जड़ी है वच्चियों ए साड़े करांदे बार खुली थाद उपर त्यार कीती जान्दी है रसाइनी खाद पुमी नो मलड परदान नहीं कर दी ये पर पूर मात्रा दे विच मिटी नो मलड परदान कर दी है ये मलड साड़ी मिटी देले ये बहुत ज़्यादा जुरूरी हुन दा है रसाइनी खाद विच नाइट्रोजन फॉस्फोरस दे पोटाशियम आद पौशिक तत पर पूर मात्रा विच हुन दे हैं जिना नो तुसी एन पी के वी केंदे हो जिना दे विच नाइट्रोजन फॉस्फोरस पॉटाशियम दे मात्रा पर पूर हुन दी है जदकी रूडी खादा दे विच रसाइनी खादा दे तुलना विच ए पोशिक तत कुछ कट मात्रा दे विच हुन दे हां जदकी रसाइनी खाद यानी के फर्टिलाइजर्स अते रूडी खाद यानी के मैनियोर दा डिफरेंस चंगी तरा समझ आगया हुएगा इसनो तुसी अपनिया कॉपियां दे उपर नोट कर लेना है एसाड़ा स्टेप सीगा खाद दा पौणा खाद विद्यार्थियों साड़ी मिट्टी दे लई एक पोश्टिक तत दा काम कर दी है क्योंकि पोश्टिक तत जड़े मिट्टी दे विच होनगे ताही साड़े पौदे जड़े है वो वद्फुल सक दे है एसाड़े कोल सी स्टेप खाद हुन असी गल करांगे के रूड़ी खाद इस दे की लाब हान रूड़ी खाद विद्यार्थियों जिमें के तुसी असी देख्या होना के सबजियां आते फ्रूर्ट दे छिलके उन्हां तो त्यार कीती जान दिया है या फिर असी जड़े साड़े को लाल गंड़ोए हुन देने उना तो असी वर्मी कमपोस्ट यानि के गंड़ोया तो खाद जड़ी ओवी त्यार कर सक दे हाँ गंड़ोए साड़े मिटी नो बहुत उपजाओ बनान दे है तो ये मैन्योर रूडी खाद दे की लाभन विद्यार्थियों देसी खाद पूमी दे पाणी नो सोक के रखन दी इस दे विच समरत्ता हुन दी है तो इसनो पाणी दा सुदार कर दी है ये पूमी नो मसामदार बनाओं दी है गैसा दा वटांदरा असान हो जान दा है ये मिट्टी दे विच मित्तर किडिया यानि के अर्थवर्म जडिया उना दी संख्या विच वादा कर दी है ये पूमी दी बनतर दे विच सुदार कर दी है रूडी खाद दे साडेकोल बहुत लाबने तुसे देख सकते हो कि एसा नो बहुत ज़्यादा वर्तनी चाहिदी है नेक्स टेप साडेकोल ओंदा है सिंचाई यानि के इरिगेशन फसला नो वकवक समे पाणी देन दी प्रक्रिया नो असी सिंचाई केंदे हाँ होन सिंचाई दे सोमे की की हन पुरानी समे देविच साडेकोल सिंचाई दे लई खू, ट्यूवल, छपड, चीला, दर्या, बन, नहरा ए सब हुन दे सान तुसी पंजाबी गीता दे विच भी देख्या हुना के इना सारे सोमे नो वर्त के खेता नो सिंचाई कीती जान दी सी पर होन साडेकोल बहती अलागलाग तरीके चड़े है ओ आज गयने जिवे परंपराग्र तरीके दी गाल करी ये ट्रोडीशनल मैथड उना दे विच किरनी पर नाली, चेन, पंप, टेकली, हल्ट ए सारे वर्ते जान दे सान तुस्सी देख साकते हो, इस पिच्चर देवेच तानू किरनी पर नाली, चीन पंप, टेक ली, अते हल्टा द्वारा ए जड़ा सिंचाई कीती जान दी सी सो आधनिक तरीके हो जड़े अडवांस मैथर्स आड़ेकुल आगेने, उनना देविच मजूदा समय विच पानी दी कमी नू देख देया, पानी दी बज़त करन देले, इस आड़ेकुल दो मुख सिस्टम जड़े और ड्वेल्प कीते गएने, उनना देविच है फुवारा पर नाली यानिके स्प्रिंक्लर सिस्टम आते तुपका पर नाली यानिके ड्रप सिस्टम, फुवारा पर नाली स्प्रिंक्लर सिस्टम दे विच बद्यार्थियों की हुंदा है, इस दे विच लंबात्मक रूम दे विच कुछ पाइपा जड़िया, उनना नो खड़ा कर तो इस दे नाल जड़ा है वो खेता नू पानी दा छिड़का कीता जानदा है तो फुवारा प्रनाली जड़ी है इस आड़ी रेतली मिट्टी दे लई बहुत लाब दाइक है तो उसे देख साकते हो किस तरह नॉजल दे रही पानी जड़ाया फुवारे वांगू बाहर निकल रहा है तो इस नू क्या जानदा है फुवारा प्रनाली नेक्स आड़ीकुल है तुपका प्रनाली यानिके ड्रिप सिस्चम तुपका प्रनाली दे वेच पानी दा कोई भी तुपका जड़ा उसनों असी व्यर्थ नहीं जान दिन दे ये जिथे पानी दी कमी हुन दी है उनना खेतरां दे वेच जादा वर्ती जान दी है सो इस दे पर नाली दे वेच तुपका तुपका करके जड़ा दे नेडे वली जगा दे उपर पानी नू छड़ा जानदा है फालदार द्रकता बागा दे लई ए जड़ा तरीका है ए बहुत वदिया है सो इह advanced systems ने जिन्नों असी drip system खेंदे हां सो आदुनिक से संचाई दे सादन फुवारा पर नाली ते तुपका पर नाली sprinkler system and drip system next step बच्चियों साडिकुल ओंदा है गोड़ी करना जड़ों असी पानी भी दे दितता उस तो बाद असी गोड़ी कर दे हां यानि के wedding खेत दे वेच तुसी देखते हो के फसल दे नाल कई वार फालतु पौदे वी उगउन दे हां इना फालतु पौदे नो असी नदीन कहन दे हां यानि के weeds तो इना अन्चाहे पौदे नो खतम करन दे लई असी जो किरया कर दे हां उसनो असी गोड़ी जाब वीडिंग खेन दे हां विद्यार्थी हो नदीम खतम करन दे लई असी दो टेखनीक्स वरत दे हां तो उसी आथ दे नालवी सिंपली उसनो पूट सकते हो जो तढ़े नदीन ने जिसनो असी हांड प्लकिंग कहनदे हां या फिर असी कुछ क्यामिकल्स जड़े आया नदीन नाशक वीडी साइड्स वर्त के वी अपनी जड़े नदीन ने उनानों खतम कार सकते हां एक्जाम्पल दे तौरते 24D अते बुटा कलोर सो ए जड़े नदीन ने वी द्यार्थियो इना दी रोकताम दे लई असी ए रसाइनिक पदारत चड़क दे हां खड़ी फसल दी उपर ही इसता सप्रे कीता जानदा है तो सड़े जड़े नदीन नाशक चड़काव जड़ेने ए सानु वी नुकसान दे साकदेने सो एना दा छिड़काव बहुत ही साप्दानी नाशानु करना चाहिदा है सो गोड़ी करन तो बाद नेक्स्ट अब की होना चाहिदा है वाड़ी जड़ो साड़ी फसल पाक के त्यार हो जानदी है उसनु असी कट दे हां उसनों कटन नो असी वाड़ी कहनदे हाँ सो एदे लए वी कुछ सांध जड़े अवरते जानदे ने जिमे के रीपर आंड कमबाइन हार्वेस्टर सो विद्यार्थियों तुसी देख सकते हो के रीपर ते कमबाइन हार्वेस्टर दी मदद दे नाल असी अपनियां त्यार हुईयां फसला नो काट सकते हाँ कटी होई फसल विच्छों दाणिया नो वक किता जानदा है जिसनों गहाई या थ्रेशिंग भी किहा जानदा है सो विद्यार्थियों काट जमीन वाले किसान जड़े हो दानिया नो तूड़ी तो वक करन दे ले छटन विदी दी वर्तों भी कर दे हां ते वड़ाई तो बाद जदो साड़ी कसल फसल जड़ी है वड़ी जनदी है उसनो जड़ा नाड थले बचदा है उसनो साड़ दित्ता जनदा है इस तरह करन दे नाल बहुत परदूशन फैल दा है आजकल सरकार ने विए दे ते बैन लगाया होया है कि तुसी विद्यार्तियों जड़ा थले नाड बच जानदा है उसनो अग नहीं लगानी इस दे नाल परदूशन फैल दा है ते साड़ी जड़ी मिटी द्यूपजाव श हरन्नदा विसाकी दा जदो की फसला साड़ियां पाक के त्यार हो जान्दियां ने उस समे य तिहार मनाया जान्दा है सो विद्यार्तियों वुट श्वट बसुड़ा नेक्सों सब्सितब पंडारन बिल्कुल जी जड़ा नाल यहारो शेकल पंडे नाल था डे ते विद्यार्थियों इस तो इलावा साड़े कोल असी पोजन जड़ाया वो पश्वातों भी ले सकते हैं जिसनों असी आनिमल रुएरिंग कहन दे हां करदे वेच तुसी देक्षा हुना के पशु जड़े या पाले जाने ने जिना तो इसनों चुछ खान यूग पदारत प्रापत करदे हां उसनों असी पशु पालन कहन दे हां विद्यार्थियो असी पोजन अपना पोध्यां तो तो प्रापत कर दे ही कर दे हाँ इस तो इलावा कुछ जानवरा तो भी असी अपना पोजन प्रापत कर दे हाँ So this is the time for recapitulation असी हुन दोहराई करांगे कि आच दे पाठ दे विच विद्यार्थियो तुसी की सिख्या So A तुसी मैच करना है एक पासे ता डेकोल लिख्या है फसलां दुझे पासे ओधियुधारने हुन तुसी सब तो पहला इसनों मैच करोगे जी फर्स्ट इस खरीफ फसल खरीफ क्रॉप्स जी विद्यार्थियो किस दे नाले मैच होएगा A, B, C जा D मैं तो हड़े उत्तर दी उड़ी कर रही हां खरीफ फसल जेड़ी है वो तो हड़े किस नाल मैच करेगी A दे नाल यानि के राइस दे मेज ए ठीक है जी फर्स्ट विल मैच विद A नेक्स्ट इस रभी फसल रभी क्रोप एक इस दे नाल मैच करेगी विद्यार्थियो A, B, C, जा D ए ता निकल गया हां जी रभी फसल इस दे विच D दे नाल मैच करेगी यानि के कनक, छोले, मतर, मतर आद सो थर्ड साडेकुल है रसाइनिक खादा येस विद्यार्थियो इना चो केड़ी रसाइनिक खाद है कि ये एनिमल डंग है या फिर यूरिया ते सूपर फॉस्पेट है बिल्कुल छेती जवाब दियो रसाइनिक खादा जड़िया ने एस अडेकुल आप्शन है यानि के यूरिया आज सूपर फॉस्पेट फॉर्ट साडेकुल है देसी खादा यानि के मैन्योर इना दे विच्चों साडेकुल केड़ा मैन्योर है बिल्कुल ठीक जवाब साडेकुल चेड़ा एनिमल डंग है वेस्ट है प्लांट्स दा पशुआ दा गोबर ते फालतो जड़े पदार्थ ने पॉद्यां तो सानुप्रापत हुन देने ओ सारे साड़ी देसी खाद बनाउन दे विच्च मदद कर देने विद्यार्थियो आज ऐसे डिसकस कीता कि फसल उतपादन किस तरह कीता जान्दा है केड़े केड़े स्टेप्स ने जड़े असी माइंड विच रख दे हां जदो असी एक फसल नो ओगौना है उस दे विच असी केड़े केड़े स्टेप्स वर्तों करनी है तांके साढ़ी चड़ी फसल है वो चंगी पक के त्यार हो जावे उमीद कर दी हां कि तुसे इस पाठ नो चंगी तरह समझ लिया होवेगा तानवाद